नमस्कार दोस्तों, मैं ALKA SARDA चैनल की तरफ से आप सबका अभिनंदन करती हूँ। षटतिला एकादशी की आप सबको हार्दिक शुभकामनाएँ। दोस्तों, मैं आज आपको षटतिला एकादशी के विषय में बताऊंगी कि षटतिला एकादशी 2021 में कब पड़ रही है, उसका शुभ मुहूर्त क्या है, पूजा विधि क्या है, पूजा के नियम क्या है और कथा। माघ मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को पड़ने वाली एकादशी को षटतिला एकादशी कहते हैं। इस एकादशी के दिन भगवान विष्णु जी की पूजा की जाती है। इस दिन छह प्रकार के तिल का उपयोग होने के कारण इसे षटतिला एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि इस दिन मनुष्य जितने तिल दान करता है वो उतने ही हजार वर्ष स्वर्ग में निवास करता है। अब मैं आपको षटतिला एकादशी के महत्व बताऊंगी। इस एकादशी के दिन व्रत रखा जाता है। इस दिन व्रत रखने से मनुष्य को सभी पापों से मुक्ति मिलती है। ऐसा माना जाता है कि भगवान विष्णु को पंचामृत में तिल मिलाकर स्नान कराने से लाभ मिलता है। इस दिन काले तिल का बहुत महत्व माना जाता है। षटतिला एकादशी के व्रत को श्रेष्ठतम व्रतों में से एक माना गया है। इस दिन कथा सुनने और दान पुण्य करने से कई प्रकार के कष्टों से मुक्ति मिलती है और जीवन में सुख, शांति और समृद्धि बनी रहती है। षटतिला एकादशी पूजा विधि। षटतिला एकादशी का व्रत अन्य एकादशियों के व्रत से थोड़ा अलग तरीके से रखा जाता है। माघ मास की दशमी तिथि को गोबर में तिल मिलाकर 108 कंडे या उपले बनाए जाते हैं। दशमी के दिन भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। षटतिला एकादशी पर तिल से बने व्यंजन ब्राह्मण को खिलाना चाहिए और खुद भी खाना चाहिए। इस दिन तिल के तेल की मालिश की जाती है। नहाने के पानी में तिल डालकर स्नान किया जाता है। तिल पान और तिल से बने पकवान इस दिन विशेष महत्व रखते हैं। इस दिन एक ही समय खाना खाया जाता है। इसके बाद एकादशी के दिन भगवान विष्णु की विधिवत पूजन करें। भगवान कृष्ण का स्मरण करते हुए कुम्हड़ा, नारियल या बिजोर के फूल से विधि पूर्वक पूजन करके अर्घ दें और 108 बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र से उपलों को हवन अग्नि में आहुति दें। रात में समय, रात के समय भजन कीर्तन में बिताएं। कहते हैं षटतिला एकादशी व्रत में स्नान दान से लेकर आहार तक की प्रक्रिया में तिल का प्रयोग बहुत शुभ होता है।
षटतिला एकादशी का शुभ मुहूर्त। एकादशी तिथि आरंभ सात फरवरी रविवार को सुबह छः बजकर छब्बीस मिनट से समाप्त आठ फरवरी सोमवार को सुबह चार बजकर सैतालीस मिनट तक। षटतिला एकादशी पारणा मुहूर्त आठ फरवरी सोमवार को सात बजकर पाँच मिनट से नौ बजकर सत्रह मिनट तक। पूजा नियम शास्त्रों के अनुसार षटतिला एकादशी का व्रत बहुत ही सख्त होता है। षटतिला एकादशी से एक दिन पहले सूर्योदय से लेकर एकादशी से अगले सूर्योदय तक रखा जाता है। इस व्रत के नियमों का पालन हर व्रती को 48 घंटे तक करना चाहिए। माना जाता है कि जो कोई भी षटतिला का व्रत रखते हैं, उन्हें इन नियमों का कठोरता से पालन करना चाहिए। इस दिन ताज़ा फल, सूखे मेवे, सब्जी, दूध से बनी मिठाइयों को ही खाना चाहिए। कई जगह पर केवल साबुदाना, मूंगफली और आलू का ही भोजन किया जाता है। षटतिला एकादशी के दिन शहद व दाल नहीं खाना चाहिए। कुछ लोग जल भी नहीं पीते हैं। श्रद्धालु रात में एकादशी व्रत की कथा सुनते व सुनाते हैं। अगले दिन को यानी द्वादशी तिथि कहा जाता है। ये इस दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर भगवान विष्णु के सामने घी का दीपक जलाकर पूजा की जाती है। साथ ही दशमी के दिन बनाया गया भोजन खाकर व्रत पूर्ण किया जाता है। षटतिला एकादशी व्रत कथा। एक बार नारद मुनि ने भगवान विष्णु विष्णु जी को नमस्कार करके षटतिला एकादशी की कथा और उसके महत्व के बारे में पूछा। तब भगवान विष्णु ने उन्हें बताया कि प्राचीन काल में पृथ्वी पर एक ब्राह्मण की पत्नी रहती थी। उसके पति की मृत्यु हो चुकी थी। वो बहुत ही श्रद्धा और भक्तिन थी। एक बार उसने एक महीने तक व्रत रखा और पूरे मन से पूजा करी। कठोर व्रत के प्रभाव से उसका तन शुद्ध हो गया, लेकिन उसने कभी ब्राह्मणों और देवताओं अन्य दान नहीं किया। इसीलिए मैंने सोचा कि यह स्त्री बैकुंठ में रहकर भी अतृप्त रहेगी। इसलिए एक दिन मैं खुद उसके पास भिक्षा लेने गया और उस ब्राह्मणी से अन्न मांगा। तो वो बोली, हे महाराज, आप यहाँ किस लिए आए हैं? मैंने कहा, मुझे भी भिक्षा चाहिए। इस पर उसने मुझे एक मिट्टी का ढेला यानी कि पिंड दे दिया। मैं उसे लेकर स्वर्ग लौट आया।
कुछ समय बाद ब्राह्मणी फिर शरीर त्याग कर स्वर्ग आई। ब्राह्मणी को मिट्टी का दान करने से स्वर्ग में सुंदर महल मिला, लेकिन उसने अपने घर को अन्य अन्य और अन्य चीज़ों से शून्य पाया। घबराकर वो मेरे पास आई और बोली कि भगवान, मैंने अनेक व्रत आदि से आपकी पूजा की, परंतु फिर भी मेरा घर अन्य और बाकी वस्तुओं से शून्य है, इसका क्या कारण है? इस पर मैंने कहा, पहले तुम अपने घर जाओ, तुम्हारे घर देव स्त्रियां आएंगी तुम्हें देखने के लिए। पहले उनसे षटतिला एकादशी का पुण्य और विधि सुन लो, तब द्वार खोलना। मेरे ऐसे वचन सुनकर वो अपने घर गई। जब देव स्त्रियां उसके घर आई और उन्होंने द्वार खोलने को कहा तो ब्राह्मणी बोली, आप मुझे देखने आई हैं तो षटतिला एकादशी का महत्व मुझे बताओ। उसमें से एक देवी देव स्त्री ने कहा बताया तो उसने द्वार खोल दिया। देव स्त्रियों ने उसको देखकर अन्य स्त्रियों से अलग पाया। ना तो वह गंधर्वी थी और न ही आसुरी, और बल्कि पहले जैसी मनुष्य ही थी। उस ब्राह्मणी ने जैसे देव स्त्रियों ने षटतिला एकादशी के व्रत करना बताया, उसी तरह से व्रत किया तो इस प्रभाव से वह सुंदर और रूपवती हो गई तथा उसका घर अन्न अन्य आदि सामग्री से भर गया। तो इसलिए हे नारद, इस बात को सत्य मानो कि जो व्यक्ति इस एकादशी का व्रत करता है और तिल और अन्न का दान करता है, उसे मुक्ति और वैभव की प्राप्ति होती है। इस व्रत से मनुष्य के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। तो हम सब मनुष्यों को षटतिला एकादशी का व्रत अवश्य रखना चाहिए। इससे दुर्भाग्य, दरिद्रता तथा अनेक प्रकार के कष्ट दूर होकर मोक्ष की प्राप्ति होती है। वास्तव में एकादशी का अपना महत्व है। एकादशी का व्रत करने वाले सभी पापों से मुक्त होकर भव सागर से तर जाते हैं। मनुष्य को छल कपट से बचना चाहिए तथा ज़्यादा से ज़्यादा भगवान श्री कृष्ण का मंत्र ओम कृष्णाय नमः का जाप करना चाहिए। धन्यवाद।